So hey guys welcome back to JK Student Alerts. आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे jkbose Re-Evaluation and Xerox copy की जो नोटिफिकेशन है वो आउट हो चुकी है 12th क्लास के लिए। सो, जैसे कि आप सब जानते हो कि 12th क्लास का रिजल्ट जो है आपका 6 जून को निकल चुका था। उसके बाद आपका एक नोटिफिकेशन आया है जेरोक्स कॉपी और री इवैल्यूएशन के लिए, तो वही डिस्कस करने वाले हैं इस वीडियो में। सो, अगर आप चैनल पर पहली बार जुड़ रहे हो तो टेलीग्राम चैनल जो है वो ज्वाइन कर सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। नेक्स्ट बात करते हैं इस नोटिफिकेशन के बारे में। सो सिंपल नोटिफिकेशन की तरफ बढ़ते हैं तो सबसे पहले देख सकते हो कि जिनका भी रिजल्ट जो आपका 12th का रिजल्ट निकला है 6 जून को, वो री इवैल्यूएशन और जेरोक्स के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। क्या कुछ डेट्स हैं वो चेक कर लो। सबसे पहले जो आपका अप्लाई करने का जो लिंक है वो पोर्टल पे आपको अप्लाई करने को इलेवेंथ ऑफ जून से जो है वो लिंक ओपन हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद सेकंड है कि आपकी जो लास्ट डेट रहेगी फोटो कॉपी लेने के लिए, दैट इज जेरोक्स कॉपी लेने के लिए, वो रहने वाली है 25 जून। जो बच्चे उसके बाद री इवैल्यूएशन के लिए भी अप्लाई करना चाहते हैं तो उनकी डेट जो है वो 2 जुलाई तक है। So these are the dates which you need to remember before applying. तो 25 जून तक आपका फोटो कॉपी के लिए अप्लाई कर सकते हो और 2 जुलाई तक आप अपने री इवैल्यूएशन के लिए अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। फीस क्या रहने वाली है? सो बेसिकली री इवैल्यूएशन के लिए 520 फीस रहनी पर, रहने वाली है एक सब्जेक्ट के लिए सिर्फ, और फिर वैसे ही फोटो कॉपी के लिए 270 एक सब्जेक्ट के लिए। तो ये कुछ डेट्स थी। अब मैं आपको एक इंपॉर्टेंट चीज़ बता दूं कि री इवैल्यूएशन और जेरोक्स में क्या डिफरेंस होता है। तो देखो, जो जेरोक्स कॉपी होती है उसमें आपको क्या होता है, जो आपका फोटो स्टेट कॉपी होती है ना आपकी आंसर शीट की, वो मिलती है। असली आंसर शीट नहीं मिलती है, मगर उसी की फोटो कॉपी आपको दी जाती है, ठीक है। ये हो गया एक चीज़। दूसरी री इवैल्यूएशन। री इवैल्यूएशन में क्या होता है, एक्चुअल सेंस में आपको आपकी जो पूरी की पूरी आंसर शीट है उसको फिर से री इवैल्यूएट किया, मतलब री चेक करा जाता है। एक नया टीचर अपॉइंट होता है, वो नया टीचर आपका पूरा आंसर शीट चेक करता है, पुराने वाले जो मार्क्स हैं आपके वो टेम्पर कर जाती है, मतलब कि छुपाए जाते हैं, और फिर नया वाला टीचर उसको चेक करता है। अब आपका डाउट होता है कि एट द एंड के मार्क्स कम हो जाएंगे हमारे, ऐसा कुछ हुआ तो देखो जेरोक्स जो होता है उसमें आपको मार्क्स कम बढ़-, बढ़ने के कुछ भी चांस नहीं होते हैं, उसमें सिर्फ आपको आंसर शीट प्रिंट करके, सॉरी फोटो स्टेट करके जो आपको दी जाती है। मगर जो री इवैल्यूएशन होता है उसमें आपके मार्क्स बढ़ सकते हैं, मगर मार्क्स कम नहीं होते हैं। एक्चुअल सेंस में अगर दूसरा टीचर चेक कर रहा है, अगर फॉर एग्जांपल आपके पहले 70 में से 20 दिए हुए हैं तो दूसरा चेक करके 70 में से 15 भी दे रहा है, ऐसा भी हो सकता है कि क्योंकि सबके टीचर की चेकिंग अलग होती है। अब ऐसा भी हो सकता है कि सेवेंटी, 70 में से 25 मिल जाए, पास हो जाओ, मगर ऐसा भी हो सकता है 15 मिले। तो उस केस में आपके पुराने वाले मार्क्स ही कंसिडर किए जाते हैं, बेस्ट दिया जाता है आपको, सिंपल वर्ड्स में बोला जाए। सो परेशानी की बात नहीं है, मार्क्स कभी भी कम नहीं होते हैं jkbose में। आप सीबीएसई में नहीं हो, jkbose है, आपके मार्क्स कम नहीं करेगा। ये पॉइंट है जो सबसे वैलिड और इंपॉर्टेंट पॉइंट जिसमें आप डिस्टर्ब्ड रहते हो। तो ये था। और सिंपल से फिर से लैंग्वेज में समझा दूँ, जेरोक्स मतलब फोटोकॉपी और री इवैल्यूएशन मतलब री चेकिंग। सो यही डिफरेंट है इसका। सो बाकी कुछ डाउट है तो कॉमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। All the very best, thank you for watching this video.